आपका अपना चैनल news DNN लेकर आया है आज की प्रमुख सुर्खियां। मोदी सरनेम विवाद में राहुल गांधी को हुई दो साल की सजा के ऐलान के बाद देश का सियासी तापमान एक बार फिर बढ़ने लगा है। इस विवाद में congress के पूर्व अध्यक्ष का समर्थन करने उनकी बहन और congress की महासचिव प्रियंका गांधी भी उतर आई हैं। उन्होंने मोदी सरकार पर सीधा हमला बोलते हुए आरोप लगाया कि राहुल गांधी की आवाज़ दबाने के लिए पूरी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। राहुल गांधी की सजा से केजरीवाल को भी हो रहा है कष्ट, congress नेता के बचाव में उतरे आप चीफ। मोदी सरनेम को लेकर दिए गए विवादित बयान को लेकर congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को सूरत की अदालत ने दोषी करार दिया है। राहुल गांधी को दो साल की कैद की सजा सुनाई गई है। हालांकि उन्हें अब बेल मिल गई है, लेकिन उनका साथ देने के लिए अरविंद केजरीवाल उतर आए हैं। दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ पोस्टर लगाने और उस पर पुलिस या कार्रवाई किए जाने को लेकर आम आदमी पार्टी ने ऐतराज जताया है। आज दिल्ली के जंतर मंतर पर पार्टी के नेता और कार्यकर्ताओं ने इसे लेकर किया विरोध प्रदर्शन। पंजाब पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी, अमृतपाल का गनर तेजिंदर सिंह गिरफ्तार। पंजाब पुलिस को एक कामयाबी मिली है। सूत्रों के हवाले से बताया जा रहा है कि अमृतपाल सिंह का गनर तेजिंदर सिंह गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि तेजिंदर सिंह पर अजनाला केस में मुकदमा दर्ज है। मनीष कश्यप के लिए हुआ बिहार बंद, तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के खिलाफ लगे नारे। यूट्यूबर मनीष कश्यप की गिरफ्तारी के खिलाफ तेईस मार्च को बिहार बंद करवाया गया। कई जिलों में इसका बड़ा असर भी देखने को मिला। मनीष कश्यप के समर्थक जगह-जगह सड़कों पर उतरे और रास्ते जाम कर दिए। यूपी के माफिया अतीक अहमद के ठिकानों पर पड़ी ताबड़तोड़ छापे, वहां पर मिला अस्सी लाख कैश, जिसे गिनने के लिए अधिकारियों को मंगानी पड़ी नोट गिनने की मशीन। लंदन में भारतीय दूतावास में हुए प्रदर्शन ने ब्रिटेन की सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दिए हैं। लंदन में जिस तरह खालिस्तान समर्थकों ने दूतावास में घुसकर तिरंगे को उतारा और उग्र प्रदर्शन किया, अब उसके जवाब में भारत ने दिल्ली में ब्रिटिश दूतावास के बाहर से सुरक्षा हटा ली है। Bollywood अभिनेता सलमान खान को जान से मारने की धमकी मामले में एक नया खुलासा हुआ। पुलिस को पता चल गया है कि जिस ईमेल आईडी से अभिनेता को धमकी भरा मेल भेजा गया था वह कहां का है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जांच में ये बात सामने आई है कि धमकी भरा मेल भेजने वाली ईमेल आईडी का कनेक्शन यूके से है। उत्तर प्रदेश की जेल बनी मिसाल। उत्तर प्रदेश की आगरा सेंट्रल जेल की चार दीवारी के भीतर में नवरात्र की धूम नजर आई। सेंट्रल जेल सांप्रदायिक सौहार्द की मिसाल बन गया। जेल के मंदिर में माता के भजन गूंजे। हिंदू भक्तों के साथ मुस्लिम कैदी भी देवी की पूजा में गुणगान कर रहे हैं।
बदहाली में भी पाकिस्तान की बेशर्मी, शरीफ के घड़ियाली आंसू, जबकि राष्ट्रपति अल्वी ने फिर उगला भारत के खिलाफ जहर। पाकिस्तान की आर्थिक बदहाली पर घड़ियाली आंसू बहाते हुए पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कहा कि उनके देश की मौजूदा राजनीतिक अस्थिरता आर्थिक संकट पर कारण बनी हुई है, जबकि उनके राष्ट्रपति अल्वी ने फिर भी भारत के खिलाफ उगला जहर। देश और दुनिया की खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news D N N.